पर दिल्ली की सभी 272 वार्डों में आज से अभियान सुरू किया है यह वट विक्स लगा के हमारे कार्यकरता शुरू करेंगे और हमने कहा है कि एक वार्ड में कम से कम पंद्रहसों पेड हैं तो कार्य करता है तो सुबह साम मेहनत का स्लोग हैं हम लोग के जिम्मेदारी मनें अपने अपनी तरफ से सब लोग चंदा इकटा करके पेड लगा रहे हैं तो वह चंदे वाले ही उसकी पेड़ का पालन पॉसंद भी यह इसलिए चुना के इसकी लाइफ भी लंबी होती है और यह लोगों के उसमें वी काम आता है यह जो दिये गए है कुछ कार्य करता हूं को हमने पेड दिये गोद में और कुछ लोगों ने लिए जो वहां पे लोकल टीम है उन्होंने लिए पेड़ को कि आपको हमने दोसो बातार पेड तो हमने सिंबोलिक तोर पर यहां पर दिये बाकी पंद्रासो पेड़ का हमारा थार्गेट है दस दिन का यह कारिकर में हमारा आज से लेके दस दिन तक लगातार चले रहे करके हमने सबसे पहले आभी कहा है कि बेटा घूमे बेरोजगार और माबाप को तीर्थ कराई सरकार है तो यह हमारा सबसे बड़ा मुद्दा है कि यह जो तीर्थ यात्रा की स्किम यह जो लॉंच करने की कोसिश की गई है यह सरासर परिवारों में विंटन करने के लिए माबाप का बेटे बेटा-बेटी के परती विद्वेश पैदा करने के लिए यह स्कीम डौच की रही है और हम इस स्कीम के बारे में जानने जाते के जरीवाल अगर साड़े-चार साल तक बच्चों को रोजगार देते अगर ब वोट बैंक बनाने की त्यार ही है कि बुजुर्ग माबाप को बैंक बनाना चाहते हैं और इसलिए परिवार के अंदर एक विखंदन कराने चाह रहे हम इस की में करते हैं कि लिए उसका विद्वारों में अपनी प्रेष्विग्भति में यह कहा है कि दिल्ली सरकार बताये वो बढ़ा दिनोरा पीट रहे है पिछले 3-4 दिन से के अंबेढकर 사ाब के सपनों को पूरा करेंगे बाबा साब के सफनों को पूरा करेंगे तो पिछले लेड़ साल में जो डलित बच्चों को कोचीिंग दी गई है कि द्ल्दी अंब क works of a अधू सди अगर आपको वाक्या याद होगा तो दिल्ली विधान सभा के प्रांगण में बाबा साब की मूर्ती में माल्यारपन करते हुए दिल्ली के जूटे मुख्यमंत्री ने यह कहा था कि दिल्ली में जितना भी बैक लोग है हम पूरा करेंगी और मैं बार बार इस बात का विरोध लोग पूरा करेंगे लेकिन पिछले साथे चार साल में तो कोई एक वेकेंसी नोटिफाइड भी हुई है तो यह जो गुमरा किया जा रहा है बाबा साथ के नाम पे उन्हें लगता कि दलित तो बाबा साथ के दिवाने नाम लोग और यह चुंबक की तरह चले जाएंगे म बाबा साहब अंबेड करके नाम पर दलितों को ऑक्सीजन बनाने चाहिए यह ऑक्सीजन की जो वोट बैंक है इस वोट बैंक की राजनीती को खतम करने के लिए आपकी अपनी पार्टी दिल्ली में संगर्स कर रही है और यह कारिकम हमने चला हुए प्रिवाल सरकार ने सीवर में और ही मोतों को द्यार में लखते हुए उनको सुनिदा देते हुए 200 गाडिया लगाई है उसके बावजुद आपको जो गाडियां दी है वो गाडियां आप बताये किन लोगों के गाड़ी इशू की गई है अगर एक गाड़ी 25 लाग उसकी कीम मोत हुई है तो मैं तो सीधा हमारी पार्टी सीधा केजरिवाल को सीवर की मोत का जिम्मेदार मानती है और हमने पहले भी कहा है कि अगर आपके अपनी पार्टी पीपल्स की 2020 में सरकार बनेगी तो 15 दिन के अंदर अंदर हम दिल्ली के मुख्यमंत्री को जेल बेजेगी सिधा सिधा मुद्धा बनता है केजरिवाल को जेल बेजने का और इसके लिए कि एविडेंस की दिल्ली के मुख्यमंत्री जो जूटी एविडेंस दिखा रहे थे सीला दिक्सित के खिलाब वह पेपर लहराने की जरूत नहीं है यह एविडेंस सारी जंता के सामने है तो हम वायदा करते हैं आपसे अगर हमारी सरकार बनेगी तो हम 15 दिन के अंदर-अंदर केजरिवाल को जेल बेज के दिखाएंगे दिल्ली का ये फायदा होगा आपकी अपनी पार्टी सत्ता में आई तो सबसे पहले हम रोजगार का सर्जन करेंगे जो ये कारें जो कारों की भीड दिल्ली में है एंवार्मेंट को कंट्रोल करने के लिए सबसे पहले हम कार की रास्टुन करेंगे जितने भी ये सोरूम खुले हुए कारों के हम एक ऐसा सिस्टम बढ़ाएंगे दिल्ली से बाहर इनको लेगे जाएंगे और दिल्ली में एक लिमिट मात्रा में कार चले रोड पे जगे मिले गरीब आदमी को साइकल चलाने वाले को उसको भी जगह मिले पैदल चलने वाले को आज ऐसी आलात है कि आज पब्लिक ट्रास्पोर्ट गाड़ियां डिपो में सड़ रही हैं गाड़ियां डिपो में सड़ती हैं लेकिन उनको सटक में चलने की जगह नहीं है एक गाड़ी यहां सब्सूरू होगी तो एक घंटे के बाद ISBT पहुंशेगी कितनी बुरी हाला थे हमारे पास पूरा रोड मैप है दिल्ली को हम छे जोन में डिवाइड करेंगे छे जोन में डिवाइड करके और दिल्ली के लिए पूरा हमने रोड मैप बनाये हुआ है कि आपको किया परसाहण कर अब सरकार आपने नागिरिकों को सस्टा एशी दे रही हंतों कुछन भी पहुँचें हमारा कहना है हर घर तक जली तो वह बिजली तब पहुचे कि जब आप पावर कंचम्शन को कम करेंगे और अगर पेड़ लगाएंगे जादा पेड़ होंगे तो उसका ख्लाइमेट चेंज होगा ख्लाइमेट चेंज होने से पावर कंचम्शन रुखेगी तो आप बैटर एंवार्मेंट प्रोवाइड क तों निए दिल्दी सकार माहिलाओं वेली प्रिमें तो आपको का पता है आज वगइव सब्सक्रार के यह तो कि तो यह बहूए तょनाओ चुनाओ के नहीं गरूद करने यह ऐसे प्रोग्राम लाए जा रहे हैं ताकि एक क्लास वोट बैंक चार करने की राजनिती है इसके अलावा यह कोई करकर नहीं है और दूसरा महिला है सिरफ कामका जी महिलाओं को आप सुझी रदेना चाहते हैं लेकिन जो महिला घर में रोटी बना लिए जो पुरे परिवार को देख री है उस महिला के लिए क्या लगाए आप? आप महिलाओं के बीच में भेदवाओं करना चाहते हैं जातर दलित और गरीबवर्ण की महिलाएं घरों में काम करते हैं सारे दिन पानी की लाइन में खड़ी जाती है उनके लिए क्या स्कीम है आपके पास आप किन महिलाओं को आप देना चाहते हैं एक महीला को देना चाहते हैं तो ऐसी स्कीम का कोई फायदा नहीं है और दूसरा जिसी स्कीम को आप इंप्लिमेट नहीं कर सकते हैं अगर केंद्र सरकार केंद्र सरकार की हिस्चीदार है दिल्ली मैट्रो है उसके बाद तीन लोग पारटी है तो एक आजमी कैसे डिसीजन ले लेगा कि मैं इसको फ्रीज कर दूंगा आप जनता में जूट मोल के घुम्रा कर रहे हैं जनता को सर आपने स्कूल की बात कि पांसो स्कूल पुले निक दो और वीस कॉलिज नहीं पर केजली वाजी परसों को यह कह रहे थे कि हमने पांसो स्कूल नहीं बनते तो क्या दिल्ली के पांसो स्कूलों में पांच हजार टीचर को नोकरी मिलती हैं नहीं पांच हजार लोगों को पांच हजार लोगों को फॉर्ट क्लास के लोगों को नोकरी मिलती यह बच्चों का जो आज आज एक रूम में 120 बच्चे बैठे हुए 500 बच्चे बैठे हुए उनको अल्टर ने डेज में पढ़ाया जा रहा हैं तो क्या उस एजुकेशन सिस्टम में बेटर्मेंट होती या नहीं होती आपने उसके लिए तो कोई काम नहीं क्या आप कहते हैं वर्ड क्लास किसके लि लिए सब्सक्राइब ने यह कोलीज खोल दिया है अभी चुनाव सिर्फर है पर लगाता है आपके लिया और प्रेस्पों फेरेंसे इस तरफ इसारा ज़र रही है कि आप बड़े प्रूप से चुनाव को फाइट देने बाले हैं क्या वे इस वार्वे देगे चलते-चलते चुनाव में भाग लेंगे तो चुनाव में भाग लेंगे तो नैचुनल है कि हम भी अपनी बात जंता के बीच में पहुचाना चाते हैं और उसका माध्यम क्या है कि जो बड़े लोग हैं जिन्हों ने संसाद्रों पर कमचा किया हुआ हमारी पार्टी का एक ही प्राबरी का बटबाना हो सके और संसाद्रों पर जिन संटक भुष और हम नहीं चाहते हैं कि इस देष में कास्ट शिस्टम खतम हो तो हमारा में उद्देश्थ यह एक देश में गैर बराबरी की विवस्ता के लिए हम लोग काम कर रहे हैं और हमारी पार्टी जिस दिन सब्सक्ता में आएगी उसी दिन हम सबसे पहले कास्ट एप लेक्ट आएगे ताकि इस देश में क्लास बढ़ सके और क्लास संगर्स करें सेके गरीब और अमीर का संग जो है वो एक्ट जो है वो आप पारिद कर पाएंगे तो हजारों सालों से चला आरा पांस सार में इस चीज को क्या सब्सक्राइब का संविदान नहीं था देश का संविदान 1950 में लागू हुए पहली बात दूसरी बात जब 1400 साल पुरानी व्यवस्ता ट्रिपल तलाक खतम हो सकती है अध्यादेश के जरिए तो एक कानून के जरिया कास्ट अबोलिशन भी हो सकता है कैसे करेंगे जो सरकारों की माल सिकता ठीक नहीं है वह आप से छिपाने जाते हैं वह आपके साथ अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप ए सबसे पहले